नहुस्कार आप देख रहें एकॉनमी का हिसाब किताब और मैं हूँ अनिंद्यो चक्रवर्ती लॉगडाउन की अवदी बढ़ चुकी है हम सब जो अभी इसको देख रहें इस वीडियो को आप जो देख रहें हो सकता है जादा तर उनमें से तीन मई तक आप सब को घर पर ब मिलेगी जैसे की जो खेत मजूर हैं वो काम कर पाएंगे वो अपना फसल जो है उसको मंडी तक ले जा पाएंगे जो सरकारी एजेंसिया अनाज मंडी से खरीदती है वो ये कर पाएगी फर्टिलाइजर बिक्चा जाएगा जो दुकान एग्रिकल्चिल एक्विप्मेंट जैसे की ट्रैक्टर हुआ थ्रिशर हुआ ये सब बेचती हैं वो खुले रहेंगे ट्रक की आवाजाही पर रोख हटाया जा रहा है हाईवे पर कुछ धाबे खोले जा सकते हैं जो ट्रकों के लिए होंगे ट्रकों के रिपेर और उनके लिए जो मेकैनिक होते हैं उनके कि बेरोजगारी जो है जो बहुत उपर चली गई है वो और भी बढ़ सकती है आज इसी बेरोजगारी की जो महामारी है उसका हिसाब लगाएंगे इस एपिसोड में हमारी देश की आबादी लगभग 138 करोड है और उनमें से काम करने लायक लोग जो काम कर सकते हैं जिसको वर्किंग एज पॉपुलेशन का जाता है वो लगभग 100 करोड है अब देखें जो काम कर सकते हैं उनमें से सब काम नहीं करते हैं कुछ जो है स्टूडेंट है कुछ बहुत जादा बुजर्ग है कुछ घर में इतना जादा काम करते हैं कि वो बाहर पैसे से काम नहीं कर सकते हैं की बहुत सारे और थे तो हमारे देश में जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है यानि कि जो लोग काम कर रहे हैं या काम ढूंड रहे हैं ये बहुत ही कम है लगबग 42 से 45 प्रतिशत है जो काम करने वाले उमर के लोग है उनका यानि कि पिछले एक साल में अगर हम देखे 42 से 45 करोड लोग या तो काम ढूंड रहे थे या काम कर रहे थे इसकी तुलना आप अगर किसी और देश के साथ करेंगे तो ये बहुत ही कम है बाकी देशों में लगबग 2 त्याही यानि लगबग 66 प्रतिशत जो काम करने के योग्य लोग है मतलब 15 साल से उपर के लोग हैं वो काम करने जाते हैं या काम ढूंडते हैं चीन के साथ अगर हम कंपेर कर ले जहां पर हमारा मैंने बताया 42 से 45 प्रतिशत के बीच होता है चीन में वो 70 प्रतिशत से जादा है यानि की working age population में labor force participation rate जादा है चीन में और बाकी देशों में हमारे देश की तुलना में अब जो लोग काम ढूंड रहे हैं कुछ लोगों को काम मिलता है और कुछों को नहीं मिलता है जिनको काम नहीं मिलाए लेकिन काम ढूंड रहे हैं उन्ही को अपचारिक रूप से unemployed यानि की बेरोजगार माना जाता है अब बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको रोजगार की जरूरत है जिनके पास आई नहीं है लेकिन इतने सालों से उनको काम नहीं मिला है या ढंका काम नहीं मिला है कि उन्होंने हाली छोड़ दिया है वो बेरोजगार है लेकिन आपचारिक रूप से उनको बेरोजगार नहीं मा क्योंकि बहुत लोग काम ढूंडते ही नहीं है जैसे कि अगर हम पिछले महिने के 20 तारिक का डेटा लेने यानि कि 20 मार्च का जो कि बिलकुल लॉक्डाउन से पहले का है तो हमें थोड़ा सा आइडिया होगा कि कितने लोग काम ढूंड रहे हैं कितने को नौकरी मिली और कितने बेरोजगार है खेर यहां पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि मैं यह जो डेटा आपको दे रहा हूं वो CMI का weekly यानि की सापताहिक डेटा है CMI इसको जो पब्लिक करती है तो यह डेटा फीसदी रेट पर देती है मैंने उन आकडों को करोडों में बदला है थोड़ा बहुत इदर उदर होगा लेकिन जादा फर्क इसमें नहीं आएगा इसको याद कर आकर आपको मैं आगे बढ़ता हूं तो बीस मार्च का जो डेटा हमारे सामने है CMI का उसमें हमारे सामने दिख रहा है कि लगभग 42 करोड से जादा लगभग 43 करोड लोग काम ढूंड रहे थे और उनमें से 49 करोड से थोड़ा जादा लोगों को काम मिला हुआ था यानि कि अगर हम देखे तो 3.5 करोड लोग बेरोजगार थे ये लॉक्डाउन से तुरंत पहले की बात है अब अगर हम लॉक्डाउन के 3 हफ़ते बाद की बात ले लें जो की CMI का लेटिस डेटा है जो 12 अपरेल तक का डेटा उनके सामने है ये तो अब देखे कितने लोग हैं मैंने आपको बताया था कि 43 करोड लोग के आसपास लोग काम ढूंड रहे हैं थे पहले यानि कि लेबर फोर्स में पार्टिसिपेट कर रहे थे वो गिरकर 36 करोड से कम हो गया 36 करोड से कम लोग या तो काम कर रहे थे या काम ढूंड रहे थे और उनमें से सिर्फ 27 करोड लोगों को काम मिला हुआ था यानि कि अगर आप देखें तो लेबर फोर्स में पार्टिसिपेट करने वाले लोग 7 करोड कम हो गए और जो टोटल नौकरी पहले थी मार्श के 20 तारिक को 49 करोड के आसपास लोग काम कर रहे थे वही तीन महीने बाद 12 करोड कम हो गया यानि कि सिर्फ 27 करोड लोग काम पर रहे गए फिर से बताता हूँ यानि कि 3 हफ़तों में लॉकडाउन के 12 करोड लोगों की नौकरियां गई यानि कि जो मार्च के एंड तक काम कर रहे थे उन में से 31 प्रतिशत लोगों की नौकरी चली गई लॉकडाउन के कारण यह होना ही था क्योंकि आप जानते हैं कि हमारे देश में लगभब 40 प्रतिशत लोग दिहारी में काम करते हैं उनको हर रोज पैसा मिलता है 6 प्रतिशत लोग सापता ही क्रेट में उनको पैसा मिलता है यानि कि 46 प्रतिशत ऐसे लोग हैं जिनका अगर लॉकडाउन एक महीं हफते से जादा चले तो उनकी नौकरी जानी थी सिर्फ जो क्रिशी में काम करते हैं या Essential Services में काम करते हैं उनको छोड़ दीजिए बाकियों की नौकरी तो खत्रे में थी ही साथ में जब लॉकडाउन है एक और चीज होना ही है काम है नहीं तो काम ढूंडने का भी मतलब नहीं है क्यूंकि उनको लग रहा था वहां पे केंद्र सरकार और राज्य सरकार से मदद मिलने वाली है जैसे कि आप जानते हैं कि सरकार ने मोधी सरकार ने अनाउंस किया कि 80 करोड लोगों को 5-5 किलो हर महीने मुफ्त का अनाज मिलने वाला है साथ में 8.5 करोड किसानों के अकाउंट में 2,000 रुपए डलने वाले हैं या तो डल चुके हैं या आने वाले इसी महीने PM किसान का एक इंस्टॉल्मेंट साथ में 19 करोड से जादा महिलाओं के जंधन अकाउंट में 500-500 रुपए डलने वाले 3 करोड विद्वा और बुजूर्गों के अकाउंट में भी 500-500 रुपए तीन महीने तक आएंगे LPG लगभग 8-9 करोड घरों में मुफ्त के LPG तीन महीने तक मिलने वाली है और उपर से सरकार ने कहा है कि 20 अपरेल से मनरेगा का काम भी शुरू हो सकता है सोशल डिस्टेंसिंग रखना पड़ेगा मास्क पहनना पड़ेगा और 20-20 रुपए प्रति दिन का जो दिहारी है वो उसको भी बढ़ाने की बात की गई है तो इसी लिए गाओं वापस जा रहे थे इतने सारे लोग क्यूंकि उनको लग रहा था वहाँ पर काम मिले ना मिले काम ढूणने की ज़रूरत नहीं है काम मिले ना मिले सरकारी मदद मिलने वाली है कहीं कहीं पे जैसे मैंने कुछ senior journalist से बात की तो उन्होंने कहा बहुत सारे घरों में 3,000 से 5,000 रुपे आ गया है account में मुफ्त का LPG आ गया है कहीं पे kerosene आया है state government ने या center ने राशन भी दे रखा है तो शेहर में बिना आय के बिना नौकरी के बिना खाने के रहने से बहतर है काम न ढूँड कर काम छोड़िये और जाकर गाव में जाई आप कहेंगे कि इतने कम पैसे से होने क्या वाला है जी हाँ सही बात है क्योंकि हम जैसे लोग जो ये देख रहे हैं या मैं जो बना रहा हूँ वो 2-4 हजार रुपए में महीना कैसे चला सकते हैं लेकिन एक चीज याद रखिए कि हमारे देश में जादातर लोग उतना ही कमाते हैं वो ही 6-7-8 हजार रुपए और अगर शहर में रहे उतना कमा कर तो उस पर खर्चा और बाकी पैसा घर बेजते हैं अगर शहर में ना रहे तो वो ही 4-5 हजार में चल जाएगा साथ में अगर मुफ्त का अनाज मिले यह एक subsistence level of existence कहा जाता है जहां पर लोग सिर्फ उतना ही चाते हैं जिससे वो जी सके सिर्फ रोटी दो वक्त की मिल जाए थोड़े बहुत कपड़े मिल जाए एक जोपड़ा मिल जाए रहने का उनका और कोई भी महत्वा का अंक्षा नहीं है कि वो गाड़ी खरी देंगे, बंगला खरी देंगे, फ्रिज खरी देंगे हां कहा जाता है कि आजकल बहुत जादा aspiration बढ़ गया है, ambition बढ़ गया है हो सकता है कि देश के 70% लोगों को ऐसा हुआ होगा लेकिन 30% जो सबसे नीचे हैं वो पिछले 30 साल में और भी गरीब हुए हैं और उनका सिर्व एक ही मकसद है किसी तरह जी लो यही वो चाते हैं मैं आपको एक चीज बता दूँ कि हमारे दिमाग में जो रहता है कि गरीबों को अगर थोड़ा बहुत पैसा दिया जाए तो सब कुछ ठीक चल रहा है, जी नहीं इसी सिस्टम ने हम उनको ऐसा रखा है कि वो सिर्फ अपना रोटी मांगते हैं और कुछ नहीं मांगते हैं इसलिए इस सिस्टम को बदलने की ज़रूरत है ताकि देश के जो सबसे गरीब 20-30 प्रतिशत लोग हैं जो किसी तरह सिर्फ जीना चाते हैं वो भी एक अच्छे जिंदगी के लिए लड़ना सीखे